क्या आप जानते हैं कि सौधी क्राउन प्रिंस बिन सल्मान ने नियोम मेगा सिटी से पहले एक ऐसा जादोई शहर बसाया है जिसकी कलपना हम और आप सिर्फ सपनों में ही कर सकते हैं इस शहर के अंदर सारी टेकनोलोजी लगा दी गई है ओटल की छटें ओटोमेटिक खुलती और बंद भी होती हैं ये शहर लाल सागर के नीले पानी के एक आईलेंड पर बना है जिसका नाम सिंधला है आपको जानकर हैरानी होगी कि सौधी क्राउन प्रिंस बिन सल्मान ने र योम मेगा सिटी का पहला इस साल तक टूरिस्टों के लिए खोल देगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक को सब्सक्राइब करना ना भूले हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं अरब के रेगेस्तान के बियाबानों की कहानी अक्सर हमने स सुनी है और फिल्मों में भी देखी है मगर अरब के रेगेस्तान की सूरत पूरी तरह बदल गई है सुदी अरब रेगेस्तान का सीना चीर कर लंबी-लंबी शलके बना रहा है आसपास के टापू पर शांदार सहर बसा रहा है पाम आइलेंड जैसे नई टापू कर निर्मा सुदी अरब में टूरिस्ट के लिए कैसा सहर बसना जा रहा है जो लंडन से 17 गुना बढ़ा है सुदी अरब 500 डॉलर की लागत से तयार नियों मेगा सिटी का पहला इस्सा इस साल तक टूरिस्ट के लिए खोल देगा यहां आए टूरिस्ट सिंधला में तयार किये जाने वाले आइलेंड रिसोर्ट का एक्स्पिरियेंस कर सकेंगे और वहां तयार किये गए इस्सांदार होटलों में से एक में ठैर सकेंगे 500 विलियन डॉलर की नियों मेगा सिटी प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान के ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक है क्या आप जानते हैं कि प्र इसे तयार करने वाले इस मेगा सिटी को लाल सागर के एक खास दर्वाजे की रूप में पेश किया गया है सिंदला प्रोजेक्ट को 2017 में क्राउन प्रिंस बिन सल्मान दौरा लांच किया गया था पूरी तरह तयार हो जाने के बाद ये स्मार्ट सिटी 26.500 बर्ग किलोमीट लोगों के दोरे के अंत में ये खुलासा किया गया कि संदला इस साल जनता के लिए खुलेगा यहां कैई तरह की सुविदाएं आने वाले लोगों को महिया कराई जाएंगी जिसमें चमकदार रिजोट में एक वीच कलब, एक याड कलब, एक इस्वा, वेलनेस सेंटर, एक एक बड़ा सा गोल्फ के लिए मैदान, एक कलब हाउस, नो होटल, वाटर इस्पोर्ट इस्वा, हॉस्पीटल, पूल्स, इस्वाइरिंग ग्रीन इस्वा, गुइंग एरिया सामिल होगा